हेलो एवरीवाँ दसे साहिल फ्रॉम हैंकिंग बेगेंज और आज की इस वीडियो में हम रिजॉल्फ करने वाले हैं बैंडिट लेवल 11 जहां दोस्तों इसके पहले की जो वीडियो हैं मैं और यहां पर पब्लिश कर चुका हूं अगर आपने ये पहली वीडियो नहीं देखी तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप प्ले लिस्ट देख सकते हैं जहां पर आप मेरे साथ कर सकते हैं इस पैंडिट लेवल्स को रिजॉल्फ तो बिना किसी देरी के चलिए हैक करते हैं यहां पर आप जैसे की दे पर रिजॉल्फ यहां पर एक एल्गोरिथम यूज किया गया है इसे इंकोड किया गया है पासवर्ड को अगर आप इसके बारे में जादा जानकरी चाहते हैं तो आप इसे देख सकते हैं यह किस तरह से साइफर्स है यह बहुत ही एक सिंपल वे है लेटर्स को रिप्लेस करन का और आप इस चीज को बहुत ही असानी से आप इसे ट्राइ कर सकते हैं तो चलिये सब्से पहले हम यहां पर देखते हैं हमारे पास फाइल है कौन सी तो यहां पर सबसे पहले मैं टाइप करूंगा लस आप देख सकते हैं डिटा.txt हमारे पास आलरडी है अगर मैं यहां पर लिखूंगा cat और लिखूंगा data.txt तो आप यहां पर देख सकते हैं मेरे पास सारी information आ चुकी है यहां पर road 13 के online decoders भी हैं अगर आप चाहें तो आप वहां से भी इन सभी चीजों को decode कर सकते हैं but in the linux there is another method जिससे आप इसे decode कर सकते हैं as an example अगर यहां पर मैं लिखूंगा man tr तो यहां पर आप देख सकते हैं tr मतलब होता है translate or delete correctors और इसी tr की help से आप जो road 13 का encryption है उसे भी आप break कर सकते हैं तो मैं आपको बताता हूँ आप इसे किस तरह से कर सकते हैं तो सबसे पहले आप लिखेंगे cat data.txt और उसके बाद देंगे आप pipe का sign फिर लिखेंगे आप tr लिखने के बाद यहां पर आपको लिखना होगा a to z और फिर लिखना होगा फिर से आपको a to z because यहां पर lowercase और uppercase यह किसी चीज़ किसी में भी हो सकता है यहां पर तो दिखें यहां पर road 13 है it means आपको alphabetic के 26 letters को आपको 13 13 में convert करना होगा तो यहां पर हमें लिखना होगा n to z फिर आपको लिखना होगा a to m और यही चीज़ आपको फिर लिखनी होगी caps में it means n to z and then a to m आप यहां पर देख सकते हैं मैंने यहां पर सबसे पहले lowercase में लिखा है फिर मैंने इसे uppercase में लिखा है और जैसे ही यहां पर मैं हिट करूंगा enter और यहां पर आप देख सकते हैं password आपके पास आ चुका है यहां पर अगर मैं लिखूं ssh bandit 12 at the rate localhost yes करते है पासवर्ड आपके पास आ चुका है इसे करते हैं यहां से copy और paste आप देख सकते हैं bandit 12 पर हम आ चुके हैं इस वीडियो में दोस्तों इतना ही thank you जै हिंद